गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं कंचन कुमारी महात्मा गांधी शिक्षण संस्थान के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज का यह वीडियो क्लास टू विषय Hindi Chapter ट्वेल्व Karnatak के अभ्यास कार्य के भाग दूसरा है। तो आइए आज हम लोग ये अभ्यास कार्य करते हैं। बच्चों, इससे पीछे का जो क्वेश्चन है हम लोग पिछले वीडियो में बना चुके थे, तो आज हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क, Karnatak के दो पड़ोसी राज्य कौन से हैं? तो उत्तर होगा Karnatak के दो पड़ोसी राज्य महाराष्ट्र और केरल है। ख, Karnatak का कौन सा उद्यान पूरे भारत में प्रसिद्ध है? तो उत्तर होगा Karnatak का वृंदावन उद्यान पूरे भारत में प्रसिद्ध है। Karnatak की मुख्य पैदावार कौन सी है? तो उत्तर होगा Karnatak की मुख्य पैदावार चावल और गन्ना है। अब है ये व्याकरण और भाषा से है। तो पहला है पाठ में से बिंदु, ये देख रहे हैं जिसे हम अनुस्वार कहते हैं, वाले चार शब्द छांट कर लिखिए। आपके पाठ्य पुस्तक इस Chapter में जो दिया गया है अनुस्वार वाले शब्द, वो चार शब्द आपको इसमें लिखना है। जरूरी नहीं है जो यही, और कुछ भी आप चुनकर लिख सकते हैं। तो हम यहाँ लिख रहे हैं च ऊपर अनुस्वार, द न चंदन, आ ऊपर अनुस्वार, अध्र आंध्र, प्र आकार ऊपर अनुस्वार, त प्रांत, ब एकार ऊपर अनुस्वार, ग ल हर्षुकार, र हर्षुकार, बेंगलुरु। बच्चों, र में हर्षु की मात्रा या दीर्घ की मात्रा नीचे नहीं लगकर बीच में लगता है, इसलिए हम इसमें बीच में लगाए हैं। उसके बाद है चित्र देखकर एक अनेक लिखिए। आप देखिए बच्चों, आप लोग को हम बताए हुए हैं वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन जिससे एक का बोध हो तो उसे एक वचन कहते हैं, और जिससे एक से अधिक का बोध हो उसे बहुवचन अर्थात अनेक कहते हैं। तो यहाँ ये बताना है ये एक है कि या अनेक है। तो बच्चों यहाँ पांच ठो इसमें केले हैं, तो ये एक तो नहीं हुआ, पांच ठो है तो क्या हो गया अनेक। यहाँ अनेक लिखेंगे। ये चिड़िया एक है तो यहाँ एक लिखेंगे। यहाँ ये पूरियाँ हैं, ये यहाँ अनेक है तो यहाँ अनेक लिख देंगे। पेन एक है, पेंसिल, तो यहाँ एक लिखेंगे।
ये इसमें अनार है, ये भी अनेक है तो यहाँ अनेक लिखेंगे। ये लड़का एक है तो यहाँ एक लिखेंगे। नीचे दिए गए वस्तु और स्थान के नाम चुनकर अलग अलग कीजिए। बच्चों, यहाँ कुछ शब्द दिया गया है, तो यहाँ इसमें से वस्तु का नाम इसमें लिखना है और स्थान का नाम इसमें लिखना है। तो आइए हम लोग चुनते हैं। साबुन, साबुन हो गया वस्तु, हम यहाँ लिख लेंगे। उसके बाद और क्या चीज़ इसमें है वस्तु में, तो चंदन, चंदन भी वस्तु है, यहाँ लिखेंगे। उसके बाद चावल, चावल भी वस्तु है, हम यहाँ लिखेंगे चावल। अब स्थान का नाम लिखना है, इसमें ढूंढिए Karnatak, ये Karnatak स्थान का नाम है, यहाँ लिखेंगे। केरल, केरल भी स्थान का नाम हुआ, तो यहाँ लिखेंगे। और वृंदावन, वृंदावन हम यहाँ लिखेंगे। अब है लिखने का कौशल। अपने शहर के बारे में पांच वाक्य लिखिए। बच्चों, आप जिस शहर में रह रहे हैं उस शहर के बारे में आपको पांच वाक्य लिखना है। तो आप लोग तो दरभंगा शहर में रह रहे हैं, तो आप लोग लिखिएगा, मेरे शहर का नाम दरभंगा है। दरभंगा बिहार के एक प्रसिद्ध शहर है। ये ये शहर शिक्षा एवं चिकित्सा के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ धार्मिक स्थल में श्यामा माई मंदिर प्रसिद्ध है। दरभंगा में विभिन्न तरह के बाजार भी है। अब है चित्र पहचानिए। चित्रों को पहचान कर सही जगहों के नाम पर सही का चिन्ह लगाइए। बच्चों, ये आप लोगों को ये चित्र पहचानना है और यहाँ लिखा हुआ है बाजार और मेला। बच्चों, ये किस कहाँ का ये सही चित्र इसमें क्या है, बाजार है या मेला? तो ये मेला का चित्र है, तो यहाँ मेला में टिक लगा दीजिएगा। उसके बाद है यहाँ उपवन और जंगल लिखा है, ये किसका चित्र है, उपवन या जंगल? तो ये उपवन का है, इस उपवन में सही का निशान लगा दीजिएगा। उसके बाद ये देख रहे हैं यहाँ मंदिर और पुस्तकालय लिखा हुआ है। बच्चों, ये किसका चित्र है? ये पुस्तकालय का चित्र है, तो पुस्तकालय में सही का निशान लगाएंगे। बच्चों, तो आप लोग जिस तरह मैं इस बुक में भरी हूँ उसी तरह आप लोग भी अपने अपने बुक में भर लीजिएगा। मैं वीडियो को कुछ देर के लिए रोक कर रखती हूँ, तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेकर या वीडियो को बीच बीच में रोक कर आप अपने बुक में इसी तरह भर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।